यूएई की जो प्रिंसेस है, कई बार उसने वार्निंग किया था और ट्वीट भी किया था। ये नविका कुमार है या अंजना है या लियाकत, क्या नाम है, रूबी लियाकत।
रूबिका लियाकत।
भारत में तो हिंदू मुसलमान करके ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स का दुरुपयोग करके दबा लिया, लेकिन गल्फ को तो नहीं दबा पाएंगे। नूपुर शर्मा को, नवीन जिंदल को, लेकिन ये जो बड़े-बड़े जिन्होंने माहौल खराब किया उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? एंकर के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? टेलीविज़न क्यों नहीं बंद कराया गया? अब बोया है बीज modi जी ने कि कपड़े से लोग पहचाने जाते हैं। आरएसएस ने जो बीज बोया है कि बाहर के हैं, उसी बीज का ये फल है। संविधान 2025 में खत्म हो जाएगा अगर 2024 में इनकी जीत हुई तो। bjp ने संविधान के तमाम पन्ने फाड़ दिए हैं।
मेरे साथ इंटरनेशनल मामलों के जानकार, पूर्व ब्यूरोक्रेट्स, पूर्व member of parliament, Congress party के नेशनल प्रवक्ता डॉक्टर UDIT RAJ हैं। क्या भारत का जो, भारत की जो विदेश नीति है, बायलैटरल रिलेशनशिप, जिसकी नींव डॉक्टर अंबेडकर और नेहरू के समय रखी गई थी, नैम कंट्री गुट निरपेक्ष आंदोलन बनाया गया था, और अब जिस तरह से पूरा मिडिल ईस्ट भारत का सबसे बड़ा स्ट्रैटेजिक और बिजनेस पार्टनर था, क्या वो छूट रहा है? उसमें गलती किसकी है? क्या ये आरएसएस bjp की गलती है? भारत में जाति के नाम पर एससी एसटी ओबीसी के साथ अत्याचार होता था, अब धर्म के नाम पर मुसलमानों को हाशिए पर खड़ा करने की कोशिश की गई। नतीजा ये है कि पूरा गल्फ कंट्री भारत से आर्थिक रूप से, सामरिक रूप से अपने रिश्ते खत्म करने की धमकी दे रहा है। इस पर डॉक्टर UDIT RAJ से बेहतर आपको कौन बताएगा जो पूरी दुनिया पर बारीक नजर रखते हैं। सर, इसे कैसे देख रहे हैं? इसे, इसे एक बायलैटरल रिलेशनशिप के तौर पे देख रहे हैं? ये बड़ा ट्रेड, बड़ा झटका है भारतीय अर्थव्यवस्था को और हमारे डिप्लोमेटिक जो, जो रिलेशनशिप है उसको।
bjp अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए हिंदू मुसलमान करती है। हिंदू मुसलमान इतना अधिक हो गया कि गल्फ कंट्रीज इन्वॉल्व हो गई। बात नूपुर शर्मा की नहीं है, नवीन जिंदल की नहीं है। कभी क्या होता है कि आ, माहौल तैयार होता रहता है। माहौल पहले से ही तैयार हो रहा। यूएई की जो प्रिंसेस है, कई बार उसने वार्निंग किया था और ट्वीट भी किया था। चर्चाएं पहले से ही थी।
नूपुर और नवीन जिंदल जरूर शिकार बन गए, लेकिन दोषी इसके पीछे है। जैसे आप देखेंगे नविका कुमार है या अंजना है या लियाकत, क्या नाम है, रूबी लियाकत, इस तरह के ये लोग सो ऑर्गेनाइज करते हैं कि एक तो bjp के रहता है, एक या दो इंडिपेंडेंट एनालिसिस्ट रहता है।
रूबिका लियाकत।
आ, तो चार में अगर चार का पैनल है तो तीन या दो bjp के रहता है, यानी सरासर बेईमानी। एक तो नहीं
तो आपको क्या लग रहा है कि ये bjp के प्रवक्ताओं से ज्यादा टीवी के एंकर जिम्मेदार हैं इसके लिए?
नहीं, ये दोनों बराबर जिम्मेदार हैं। ये टेलीविज़न के एंकर उनको मौका देते हैं बोले, और जो सही बात बोलता है उसको ये लोग बोलने नहीं देते। तो पहले बार आठ साल में modi जी को पता लगा कि आ, क्या होता है, नहीं असर किसी और का भी है। भारत में तो hindu मुसलमान करके ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स का दुरुपयोग करके दबा लिया, लेकिन गल्फ को तो नहीं दबा पाएंगे। तो इस देश की जो मुद्रा भंडारण है करीब साठ परसेंट गल्फ से आता, गल्फ कंट्री से आता है। जो ड्राइवर है, कंडक्टर है, कारपेंटर है, मिस्त्री है, मैकेनिक हैं और जो नौकरी कर रहे हैं। ये बहुत भारी भूल है लोगों की कि कनाडा से रेमिटेंसेस आता है, बहुत कम आता है, बल्कि वेल्थ ड्रेन हो रहा, ब्रेन ड्रेन नहीं रहा। अमेरिका और यूरोप, कनाडा, सिंगापुर, यहाँ से भारी वेल्थ जा रही है, गल्फ कंट्रीज से वेल्थ आ रही है। आप समझ सकते हैं कि करीब सिक्सटी परसेंट रेमिटेंस जो बाहर से आता है, हमारे पास डॉलर ना हो, जिस कंट्री के पास डॉलर ना हो वो तो ख़त्म है। डॉलर में ही इंटरनेशनल लेवल पर खरीद फरोख्त होती है। तो भारत की मजबूती जो डॉलर की बनी हुई है, गल्फ कंट्रीज की देन है। लगभग डेढ़ करोड़ लोग हैं।
लेकिन अब तो modi जी ने बहुत सख्त कार्रवाई की है और नूपुर शर्मा को रेस्टिकेट किया है, जिंदल को रेस्टिकेट किया और अड़तीस प्रवक्ताओं की लिस्ट तैयार की है जो hindu मुस्लिम करते थे। अब तो संतुष्ट होना चाहिए कांग्रेस को।
नहीं क्यों? गिरिराज किशोर बारह तेरह तो मंत्री हैं जो उनको फ्रिंज एलिमेंट ये मानते हैं, जो हमारे स्रोत बनाते हैं। आठ नौ तो मिनिस्टर्स हैं, उनको क्या निकाला? बलि का बकरा बना दिया नूपुर शर्मा को, नवीन जिंदल को। लेकिन ये जो बड़े-बड़े जिन्होंने माहौल खराब किया उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? एंकर के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? टेलीविज़न क्यों नहीं बंद कराया गया जिन्होंने ये मौका दिया कराया? तो जो मॉडरेटर करते हैं उकसाते हैं कि बोलो बोलो, तो ये कोई कार्रवाई बहुत पर्याप्त नहीं है। और ये चूँकि इस समय गुस्सा ठंडा करने के लिए अरब कंट्रीज के लिए ऐसा उनको बलि पर बलि
लेकिन यहाँ के जो bjp आरएसएस के समर्थक है वो कह रहे हैं कि हम लोग मुसलमानों वाले देश से डर जाएंगे, हम लोग सेकुलर कंट्री हैं, हम उनसे नहीं डरने वाले हैं। वो अब इसको देश का अपमान बता रहे हैं, जबकि बात मोहम्मद प्रोफेट उनके पैगंबर पर हुई है, उनके आस्था पर का सवाल है। ये लोग कह रहे हैं कि ये भारत का अपमान है।
देखिए, उनका व्यू पॉइंट भी सही है, मैं गलत नहीं कहूँगा। चाइना इससे पचास गुना ज़्यादा करता है मुस्लिम के समाज के साथ, दाढ़ी नहीं रखना पड़ता वहाँ पर, और वहाँ पर कोई सामूहिक नमाज वगैरह नहीं पढ़ सकता, बुर्का नहीं हो सकता। इस्लाम के साथ तो बहुत कुछ करता है। गल्फ कंट्रीज की है हिम्मत चाइना के बारे में कुछ बोलना?
लेकिन ट्रेड में तो चाइना निर्भर नहीं है ना उन पर।
नहीं नहीं, आप नहीं, आप वही कह रहा हूँ, मुझे बात करने दी। हिम्मत नहीं है। ये modi जी ने जो इकॉनमी को ध्वस्त किया है उसके वजह से डर है। ये देश को बर्बाद कर दिया, खोखला है, है कि ये करीब सिक्सटी परसेंट जो मुद्रा बाहर से आ रही है वो उसके ऊपर चोट है। नौकरी जो लोगों को मिल, मिली है वहाँ पर उसके ऊपर चोट है। इसका डर है, इसलिए डर गए हैं।
Nine eight point nine million एक डेटा है, लगभग नब्बे लाख लोग वहां काम करते हैं भारतीय।
मैंने डेढ़, लगभग डेढ़ करोड़ कुल मिला के। अब आप देखेंगे कतर है, ओमान है, सऊदी अरबिया, यूनाइटेड,
मतलब तीन करोड़ भारतीय बाहर रहते हैं, उसमें डेढ़ करोड़ सिर्फ गल्फ में रहते हैं।
नहीं साढ़े तीन करोड़ हैं भारतीय बाहर, लेकिन उसमें से लगभग डेढ़ करोड़ गल्फ कंट्रीज में।
तो उसमें तो सबसे ज्यादा S C S T OBC के मजदूर हैं वहां, सवर्ण समाज के hindu तो बहुत कम ही है।
नहीं क्या नहीं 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 कारोबारी तो इन्हीं का है, इन्वेस्टमेंट तो इन्हीं का है
हम्म, बड़े बिग फिश यही है।
ना। ना दुबई में सिक्सटी परसेंट दुबई में वेल्थ किसका है? भारतीयों का है,
किन भारतीयों का है?
इन्हीं लोगों का है। इंडिया के जो भारतीय हैं, ब्लैक मनी वहाँ पर गई हुई है। तो ये जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं उनका उस पर कंट्रोल तो भारतीयों का ही है।
तो modi जी गल्फ कंट्री के स्ट्रेटजिक दबाव में है या बिजनेसमैन के दबाव में है भारत वाले? आपको क्या लग रहा है?
नहीं नहीं, बात यह है कि पूरा देश आ, की अर्थव्यवस्था के ऊपर और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई दोस्त नहीं रह पाएगा। श्रीलंका दुश्मन, पाकिस्तान दुश्मन, नेपाल दुश्मन, बांग्लादेश दुश्मन, तो अमेरिका और चाइना दुश्मन, अमेरिका की हालत जा रहे, तो अब बिल्कुल अलग थक हो गए, हो जाएंगे।
चाइना।
तो
लेकिन उन लोग, उनके समर्थक तो कह रहे हैं कि विश्व गुरु हैं दुनिया।
वो डरे हैं, नहीं डरे हैं modi जी डरे हुए हैं, झुक गए हैं, डरे हुए। जो डंकापति होते थे, कहते थे डंका बज रहा था, डंकापति की हवा निकल गई है।
इतनी
क्या लग रहा है भारत की एक छवि थी पूरी दुनिया में, आ, कोई इस तरह से पहले इस तरह के राजदूत को तलब नहीं करता था, एक साख को बट्टा लगा है और वो ये ये क्या हमारी विदेश नीति की फेलियर है, हमारी फॉरेन पॉलिसीज की फेलियर, जो जो कई नेता कह रहे हैं, यशवंत सिन्हा कह रहे हैं,
नहीं नहीं नहीं, इसको फॉरेन पॉलिसी की बात नहीं है इस मामले में। इस मामले में फॉरेन पॉलिसी की बात नहीं है। ये उल जलूल एंटी इस्लाम, इस्लामोफोबिया को लगातार चलाते रहे और नोटिस उनको होती रही है। और जब ऐसी चीज़ होगी तो कनेक्टिविटी तो है ही है इंटरनेशनल लेवल। दुबई में, कतर में भी जाकर के वहाँ के मुसलमानों के खिलाफ बोलते थे, कई कर्मचारियों अधिकारियों को निकाला भी उन लोगों ने। तो जो ये बोया है बीज modi जी ने कि कपड़े से लोग पहचाने जाते हैं, आरएसएस ने जो बीज बोया है कि बाहर के हैं, उसी बीज का ये फल है। तो फॉरेन पॉलिसी की बात नहीं है, उसी का फल है कि आज बिल्कुल उन्होंने तो प्रमोट किया।
ये आरएसएस bjp का फेलियर है।
अगर नूपुर के खिलाफ आवाज़ न उठती तो नूपुर को शाबाशी देते, नवीन जिंदल को शाबाशी देते और बड़ा हीरो बनाते। जो मुसलमानों को गाली देते थे, जो दलित विरोधी हैं, उनको ये प्रमोट करते हैं।
तो क्या ये एक सवाल आता है, आपने बहुत पहले बुद्ध धर्म एक्सेप्ट कर लिया, पूरा मिडिल ईस्ट गल्फ मुस्लिम्स इस्लाम मानता है, तो पूरा साउथ ईस्ट एशिया जो है वो बुद्धिस्ट नेशन है। क्या बहुजनों को भी अपनी घर वापसी करना चाहिए जो बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में रास्ता दिखाया था बुद्ध में भारत का?
बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मैं बिल्कुल एम्पावरमेंट नहीं। जब मैं घिरा था 2001 में 4 नवंबर को, तो दुनिया के सभी देशों में कोई भी चर्च ऐसा नहीं था जहां मेरे लिए प्रेयर न किया गया हो मेरे सपोर्ट में। बुद्धिस्ट कंट्रीज क्या कर रही थी? जो सोचा था बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने, वो हुआ नहीं। ये लोग अति शांत, अति शांत है, किसी से कोई मतलब नहीं, कोई सपोर्ट नहीं करते, मैंने देखा है। दूसरा जो यहाँ के बुद्धिस्ट भी हैं, एक तरफ बुद्धिस्ट हैं, दूसरी तरफ जातिवादी भयंकर हैं, संस्कार नहीं बदले। तो
तो कास्ट रिलीजियस एट्रोसिटी के लिए तो अब एक रास्ता दिख रहा है, इंटरनेशनल डिस्कोर्स शुरू हो गया। कास्ट एट्रोसिटी एक बड़ा इशू है भारत में, और वही लोग ज़्यादातर जो रिलीजियस एट्रोसिटी में है वो कास्ट एट्रोसिटी में है। इसका क्या सॉल्यूशन है आपकी नज़रों में?
इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। उसका सोल्यूशन यह है कि पहले आपस में चमार, पासी, खटीक, धोबी, वाल्मीकि बात जो अंदर से कर रहे हैं, सुधर नहीं रहे हैं और भक्त बने हुए हैं, भक्तगिरी से निकल करके।
तो बुद्धिज्म अब इंसानी फितरत है। बाबा साहब ने कहा था मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, हिंदू मरूंगा नहीं। उन्होंने उन्नीस सौ छप्पन में एक रास्ता दिखाया बहुजनों को, S C S T O B C minority को।
अरे भाई, बाबा साहब एनिहिलेशन ऑफ कास्ट में विश्वास करते थे, जाति विहीन में। बीएसपी ने जाति को मजबूत किया, हर जातियों के संगठन को मजबूत किया।
वो तो bjp भी कर रही है।
नहीं सुन लीजिए, bjp करे तो ठीक है, उसके लिए है।
हम्म।
तो फिर अंबेडकरवादी कहाँ से हुए?
वो तो अब कांग्रेस भी करती है सर, जाति के हिसाब से।
तो कहते वो कर सकते हैं भाई, उनके पक्ष में है, आपके पक्ष में थोड़ी है। आप चमार बात करेंगे, धोबी बात करेंगे, पासवान बात करेंगे तो आपके नुकसान में, वो उनके फायदे में है।
हमको हमको एक होना चाहिए।
जब भी तो बाबा साहब ने क्यों कहा था बौद्ध धर्म में जाओ, जाति को खत्म करो, एक हो जाओ।
हम्म।
तो कहाँ जाति खत्म कर रहे हैं? ऊपर देख लेंगे, बुद्ध जयंती मना लेंगे, अंबेडकर जयंती पर सब एक हो जाएँगे और गला फाड़ फाड़ करके बोलेंगे। शादी विवाह कहाँ हो रही है? अपनी जाति में ही हो रहा है ना। mayawati जी ने सबकी जाति को बताया, गिनाया, पासवान जी की जाति दुसाद है, बंगारू लक्ष्मण सफाई करने वाले हैं, पुनिया जी हैं, वो हैं, क्या कहते हैं, कोई और बताए, मेरी जाति बताई है। ये नेता हैं, ये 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 जो है बहुजन नेता हैं।
अब आप क्या देख रहे हैं धर्म की राजनीति पर? अब अब, अब क्या कोई hindu मुस्लिम पर विराम लगने जा रहा है, रोक लगने जा रही है इससे स्ट्रेटजिकली bjp कुछ चेंज करेगी?
देखिए, ऐसा है कि असर तो पड़ेगा, चूंकि कानपुर में जो साठ सत्तर घर पर बुलडोजर चलना था, तुरंत के प्रभाव से तो रुक गया है और bjp अपने प्रवक्ताओं को भी हटाएगी और कुछ दिनों तक बचेगी, अभी बैलेंस करने की कोशिश करेगी।
एक एक एक, एक सवाल और, क्या लग रहा है कांग्रेस ने बहुत डाइवर्सिटी दिखा, bjp बहुत डाइवर्सिटी दिखा रही है, जो 16 उनके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुने गए हैं, अभी जो उन्होंने एमएलसी के जो टिकट कैंडिडेट दिए हैं बिहार में या फिर यूपी में, राज्यसभा जो 16 हुए, कांग्रेस की तरफ से 6 ब्राह्मण गए हैं। BJP SC ST OBC minority पर नजर रख रही है, माइनॉरिटी को छोड़ दीजिए तो शेड्यूल कास्ट और ओबीसी को सबसे ज्यादा टिकट दे रही है, वाल्मीकि कम्युनिटी से टिकट दे रही है, सहनी कम्युनिटी से टिकट दे रही है, वो भी राज्यसभा। इसे कैसे देख रहे हैं?
नहीं, मैं इसको देखता हूँ कि आ, थोड़ा दे करके पूरा ले ले रहे हैं। कांग्रेस को भी समझना चाहिए, कांग्रेस नहीं समझती, हम लोगों ने तो आवाज़ उठाया है। अब नौ बैकवर्ड के लोग हैं उसमें राज्यसभा में। कांग जब bjp किसी को भी टिकट देती है तो वोट साटती है, वोट के हिसाब से, लेकिन कांग्रेस को भी सोचना चाहिए।
एक आखिरी सवाल सर, आप सामाजिक आंदोलन से भी जुड़े हैं, आपका जो एक परिसंघ है उसकी एक दिल्ली में बड़ी बैठक होने जा रही है 18 और 19 को, क्या मुद्दा रहेगा?
देखिए, ऐसा है कि 18-19 को ये केवल अनुसूचित जाति परिसंघ का ही नहीं है, बल्कि National Dastak का भी है, द जनता लाइव का भी है, जितने यूट्यूब चैनल है उनका भी है, जितने सामाजिक कार्यकर्ता हैं उनके भी है, जो कर्मचारी अधिकारी हैं, आपके माध्यम से सबको आमंत्रित करना चाहूँगा कि इससे ज़्यादा गंभीर संकट कभी न आया होगा और इस समय नहीं इकट्ठा हो गए तो बाद में इकट्ठा होकर के भी कुछ नहीं कर पाएंगे। शायद आखिरी समय है। तो 18-19 जून को स्पीकर हॉल में नई दिल्ली स्पीकर हॉल में दो दिन का बैठक है और खुला है। तो फिर से मैं अपील करना चाहता हूँ कि देखो भाई, मुद्दे की बात करो। अभी निजीकरण हो रहा उसके खिलाफ समाज को तैयार करो। भावनाओं से नहीं चलता, अधिकार से चलता है। संविधान 2025 में ख़त्म हो जाएगा अगर 2024 में इनकी जीत हुई तो। आरएसएस ने वैसे तमाम संविधान के bjp ने संविधान के तमाम पन्ने फाड़ दिए हैं। उन पन्नों को जोड़ने की जोड़ने की क्या बात है कि अब तो संविधान ही चला जाएगा।
क्या लग रहा है, एक मैं आपका टीवी देख रहा हूँ, उस पर एक बात भी करूँगा, टीवी पर कुछ कम होगा डिबेट हिंदू मुस्लिम का?
आ, मैं पहले तो इस विषय पर बोल देना चाहता हूँ कि आप भी उसमें शामिल हों, आप भी उसमें वक्ता के रूप में आए, आपके श्रोता जो 50-60 लाख हैं वो सब आए 18-19 जून को।
चलिए 18-19 जून को दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में जरूर आइए। लेकिन एक टीवी देखिए जिस पर हम लोग इंटरव्यू कर रहे थे, ये चित्रा त्रिपाठी हैं और इतने प्रेशर के बावजूद भी कानपुर हिंसा के कितने कसूरवार, नाम देखिएगा, अनुराग भदौरिया सवर्ण, aimim के प्रवक्ता लेखक गुप्ता जी सवर्ण, अंबर जैदी संगीत रागी, ये आरएसएस के आदमी है, मोहम्मद सूफी। तो दो तीन मुस्लिम बैठा लिए जाते हैं। बकार ये प्रवक्ता aimim को तो मैं जानता हूँ, चौवन गिरफ्तार, केवल चार चेहरे सूत्रधार। तो टीवी सब कुछ जानता है, ये कोर्ट भी है, सुप्रीम कोर्ट भी है, आरोपी भी है, पक्षकार भी है, सब फैसला टीवी। अब कानपुर कांड के पीछे भी पीएफआई। तो हिंदू मुस्लिम का जो डिबेट है वो अभी चलता रहेगा। ये टूल किट है सर, हम लोग अभी बात कर रहे हैं और देखिए आपके घर पर टीवी लगा हुआ, उसमें तो वही हिंदू मुस्लिम डिबेट है।
आपने प्रश्न में आपके प्रश्न में जवाब भी छुपा हुआ है। वास्तव में ये बाज नहीं आएंगे। यहाँ के मुसलमानों को घेर के तो मार ही रहे हैं, दलितों को घेर के मार रहे हैं, महिलाओं के साथ में, महिलाओं के यहाँ तो महिलाओं के लिए के, के लिए तो आरएसएस में कोई स्थान है ही नहीं है, वो शूद्र मानी जाती है, अशुद्ध मानी जाती हैं। तो लेकिन चूंकि पैगंबर मोहम्मद पैगंबर से जुड़ा हुआ था इसलिए रिएक्शन हो गया था, वैसे रिएक्शन पहले से भी हो रहा था। तो चूंकि भारतीय जनता पार्टी आर्थिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर फेल है पूरी तरह से, तो हिंदू मुस्लिम के जरिए ही वोट को पक्का किया जा सकता है।
S C S T OBC minority को बायकॉट करना चाहिए टीवी अखबार का?
मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ, आपकी बात को मैं कई जगहों पर, हाँ बिल्कुल बाइकाट करना चाहिए, क्योंकि
नहीं, मेरा ये सवाल है आपसे, क्योंकि उनके हक अधिकार की खबरें नहीं है वहाँ।
यह हमारे हमारी बात ही नहीं है। हम अभी अखबार में लेख लिखते हैं तो नहीं छपता, हमारा प्रेस स्टेटमेंट नहीं छपता, हमारे विषय पर चर्चा नहीं होती है, हमारे मुद्दे नहीं होते, तो हमारे S C S T O B C को देखना क्यों चाहिए जिसमें वो खुद नहीं है।
आज के दौर में डॉक्टर UDIT RAJ जैसे बहुत कम इंटेलेक्चुअल हैं जो तमाम खतरे उठाते हुए बेबाकी से अपनी बात रखते हैं।
आप इनकी बातों से सहमत हैं, असहमत हैं, आपकी प्रतिक्रिया भी बहुत ज़रूरी है। Camera person ASHISH के साथ shambhu Kumar Singh, National Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।